बीपी सीजी 171 सामान निमनोविज्ञान जर्नल साइकलोजी इसका आज का मारा कारगा चेप्टर नमबर 5 है या आप कह सकते ही उनिट नमबर 5 क्या है ब्यक्तिगत अंतर और बुद्धी मत्ता यानि हम इसमें बुद्धी के बारे में बात करेंगे बुद्धी की परिभासा क क्या है या बुद्धी के सिद्धान्द क्या है ठीक है या बुद्धी की आउधाना या उसकी प्रकृति क्या है हम इसी चीज के बारे में देखेंगे इसमें आगर आप देखेंगे तो 5.2 भाई ब्यक्तिगत अंतर की आउधाना क्या है यानि ब्यक्तिगत अंतर क्या होता इसको देखेंगे नेक्स्ट हमारा रहा है बुद्धी के परिभासा बुद्धी का सिद्धान्त एक्जाम में आ सकता है और इसमें एक जो और आपका रहेगा बुद्धी का मुल्यांकन ठीक है नेक्स्ट जो रहेगा क्या है बुद्धी का मुल्यांकन यानि हम अपने जो बुद्धी या उसका मुल्यांकन कैसे करते हैं नेक्स्ट आप कह सकते हो सामबेगिक और सामाजिक बुद्धी वही सामबेगिक बुद्धी क्या होती है और सामाजिक बुद्धी क्या होती है इन सभी चीज के बारे में इस चेप्टर में देखेंगे तो सबसे पहले अगर आप इसमें देखेंगे तो सबसे पहले 5.2 में द बिविद्ता होती यानि डिफरेंस होता ना इंसानों में बिविद्ता है उसी प्रकार से कह रहे हैं कि भाई पिर्थिवी पर जितने भी आबादी है जितने भी लोग है उनमें क्या है बिविद्ता है चाहे पेड़ है पौदें जीव है जनतो है सम्में क्या है बिविद्ता ती है कलपना कीजिए यदि हमारी पिर्थवी में के एक परकार ऑम के बिर्ष या हर जगा पर एक परकार के जानवर हो हर जगा पर एक परकार के फूल हो फिर दुणिया कैसे दिखेगी पर भॉड तक हम नंतर का मतलब होता है जैसे हम बात करें जैसे नं специ कोई चोटा है कोई मोटा है कोई काला है कोई पीला है कोई गोरा है हर परकार की लोग है अगर मालो सब की एक जैसी सकल हो सब की एक जैसे हो तो कैसे दिखेगा अगर उसी परकार से करें जैसे आहम पेड़ की बात करें पेड़ हैं पौध हैं जियू जन्तु हैं सब में अलग गलग परकार से है ना सब में अलग अलग बराइटी है ना अगर मालो सभी एक जैसे हो जाएंगे तो यह दुनिया कैसे दीखेगी उबाव हो जाएगी ना मालो की सभी एक जैसे दीखेंगे तो पहचानोंगे कैसे तो उबाव दीखेगी ना इसी तरह एक एक ऐसी दुनिया क कि कलपना करें जहां हर व्यक्ति सोच द्रिष्टकोंड बुद्धिमक्ता और सामाजी किस्तिति और व्यक्तित में एक दूसरे के समान हो माल लीजे वह सभी बहुमुखी हो फिर भी हमारे सामने विशेश रूप से मनोबैग्यानिक के लिए बहुत उबाव हो जाएगा क्यों सभी इंसानों की जो सोच है जो विचार है जो थिंकिंग है जो कलपना है अगर एक जैसे हो जाएगा तब भी हमारे लिए क्या होगा उबाव होगा तब भी क्या होगा इसमें कोई दिल्चस्पी नहीं होगी ठीक है इसलिए अंतर या विवित्ता इस संसार में ब्यापक व अगर हम विवित्ता की बात करें तो हर चीज में विवित्ता है भाई सबकी एक जैसी सोच नहीं है सबकी एक जैसी सकले नहीं सबका एक जैसा रंग नहीं सबका एक जैसा रूप नहीं है सबकी एक जैसे सोचने विचारने की छमता नहीं सबका एक जैसा मायंड दिमाग नहीं अरे बाई जब सबके दिमाख है, जो सोच है, जो माइंड है, जो थिंकेंग, जो विचारधारा कलपना है, अगर सबकी एक जैसी रहेगी, तो उसमें कुछ विशेष नहीं रहेगा, कह सकते हैं, विशेष यही है, जब सम्में क्या है, बिविदता है, आप देखते हूं, जि विशेष नहीं के संदर्व के बीच, भिन, भिन्नता को संदर्वित करता है, प्लोटों के अनुसार, कोई भी दो व्यक्ति, एक जैसे पाइदा नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी व्यक्ति तो प्रकिर्तिक बंदों बस एक दूसरे से भिन्न होते हैं, जैसे कि, एक व्यक्ति एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति दूसरे व्यक्ति दूसरे व्यक्ति अनकुल करता है कि भाया दुनिया में जब लोगों का जन्म होता है तब सब एक जैसे हैं अगर हम देखें दुनिया में जब लोगों का जन्म होता है सब एक जैसे होते हैं अरे सबकी वह है जैसे लेकिन अगर देखें तो अगर ब्यक्तित के अधार पर डिफरेंस आए भाई कोई खेलेने में बहुत पारंगत है वो कोई बहुत बड़ा खिलाडी बनेगा तो साइट कोई बहुत बड़ा फिल्म स्टार बन सकता है या हीरो बन सकता है कुछ भी बन सकता है अगर एक व्यक्ति बहुत अच्छी नोकरी पाएगा तो दूसरा व्यक्ति क्या भही मजदूर भी बन सकता है तो इस प्रकार से क्या होते हैं अंतर होता है यानि इसको बोलते समाज में भाई सबका रंग रूप सोज विचार अंतर दूसरा इंसानों के व्यक्तित में भी अंतर होता है ठीक है मनोविज्ञान की यह साखा हम कैसे सोचते हैं हम कैसा महसूस करते हैं हम क्या चाहते हैं हमारी क्या हो सकता है हम क्या करते हैं में व्यक्तिगत अंतर को अध्य करता है हम व्यक्तिगत अंतरों पर अध्यन करेंगे व्यक्तियों में जो व्यक्तिगत अंतर हैं जैसे हर इंसान में डिफरेंस है वह जैसे कोई है बहुत बड़ा खिलाड़ी है तो कोई बहुत मजदूर बन गया कोई पढ़ली करके कोई अलग प्रसिद्धी पा गया ठीक है अगर कोई आर्मी का पर्षण है अगर कोई लेबर है या मजदूर है उसमें अंतर है तो हम इने ब्यक्तिगत अंतरों को यहाँ पर देखेंगे अब यहाँ सवाल यहाँ कि ब्यक्तिगत अंतर का अध्यन करने की आउसकता क्यों है क्योंकि यह व्यक्ति की बेवहार पर अधिक सक्टिक रूप से यानि व्यक्ति का जो बेवहार है हम व्यक्तिगत रूप का अध्यन इसलिए करते हैं ताकि जो व्यक्ति का बेवहार है उसको हम अधिक बहुत अच्छी तरीके से या बहुत बहतर तरीके से हम लोग उसको क्या कर सकें बता सकें इसलिए ब्यक्तिवत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्व होते हैं एक ही परिवार में भाई बहन की योगता और बुद्धिमत्ता का अस्तर अलग-अलग होता है करें भाईया कि जैसे मालो एक ही परिवार में बच्चे का जन्म हुआ तो कोई बहुत बढ़ाकों है तो कोई बढ़ाकों नहीं है कोई किसी में बहुत ज़्यादा सहें सीलता किसी में नहीं कोई बहुत गुस्ता करता कोई बहुत गुस्ता नहीं करता यानि एक ही परिवार में जन में है भाई बैन है लेकिन उनमें क्या होता है हमें अंतर दिखा प्रेकलपन प्रेकलपन जिसको बोलते हैं ठीक है परकलांस संप्रह है जो उचस्तर के अमूर्थ विचारों की जो उचस्तर के विचार हैं जो अमूर्थ हैं ठीक है जो रियल में नहीं है उनकी क्रियाओं का संदर्व करता है बुद्धी हमेशा सामाजिक बुद्धी क्या है हमेशा क्या है सामाजिक बैग्यानिक और दार्शनिकों के बीच परिभासित करना हमेशा यानी बुद्धी को सबसे अच्छे तरीके से या सबसे उपियुक्त तरीके से इसको परिभासित करना हमेशा मनोब्यग्यानिकों के लिए चुनवती भरा रहा है 1986 में बुद्धी को परिभासित करने के लिए एक संगोष्टी कायोजन किया गया था हलाकि इसे परिभासित करने में असमर्थ इस संगोष्टी ने बुद्धी को अनुकूली ब्यवार की गुणवत्ता जो ब्यवार अनुकूल है अनुकूली ब्यवार की गुणवत्ता ग्यानात्मक मनोवग्यानिक छेत्र में विकास के अंतिम उत्पादक के रूप में समाजिक दावड़ाना के छेत्र में जैसे अकादमी है तकनीक है समाजिक है या ब्यवारिक इस रूप में उसने बताया था या कहा था नहीं कह सकते बुद्धी के जो परिभासा है इसको परिभासित करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है आसान नहीं है इसको explain किया जा सके यह इसको हम परिभासित कर सके ठीक है अक्सपोर्ड वी ने जिनोंने पहला मनोवज्यानिक मानोकृति बुद्धी परिक्षण विक्सित किया था ने बुद्धी को अच्छी तरीके से नियाए अच्छी तरीके से सम्झने और तर्क की छमता की रूप में परिभासित किया था ठीक है आगे देखेंगे नेक्स देखेंगे जो बुद्धी की नेक्स परिवासा देखो बुद्धी के सिध्धान्त की बात करेंगे वे बुद्धी के कौन कौन से सिध्धान्त है यह थोड़ा इंपोर्टन रहेगा ठीक है बुद्धी के सिध्धान्त पहला अगर हम जो बच्चे हैं जैसे कोई बच्चा अठी गए जैसे वह अच्छा प्रदर्शन किसी विशे में करता है किसी एक सब्जेक्ट में उसका जो प्रदर्शन है महानों लोक पढ़ाई लिखाई को हम ले लेते हैं अच्छा प्रदर्शन वह अन्य विशे में भी अच्छे अंक प लड़का है कोई एक बच्चा है किसी एक सब्जेक्ट में अच्छा करता है या बहतर करता है वो क्या होता किसी दूसरा जो सब्जेक्ट है उसमें भी बहतर करता है तो ये सारी जो गत्विदिया होती उसको प्रभावित करती है ठीक है कारक विसलेशन नामक एक संख्याकी की पद्धती का उपियोग करते हुए उन्होंने प्रस्तावित किया है उन्होंने प्रस्तावित का मतलब उन्होंने डिफाइन किया है उसको बताया है कि सभी ग्यानात्मक गतविदियों में मांसिक गतविदियां करें कि कोई भी गतविदियों कोई भी ग्यानात्मक हो उसमें क क्या भी मांसिक गत्विधी जो है दिमाग की दिमाग जो माइंड है वो सबसे ज़्यादा इन बोल भै कह रहे हैं ठीक है सामिल होता है दो कारक सामिल जैसे सामान्य या जी कारक या विशिष्ट कारक होते हैं आपकी बुद्धी जी कारक या एस कारक का योग है जी कारक सभी प्रकार की मानसिक गदविदियों को प्रभावित करता है यह जी कारक क्या है जो जितनी देखें जी कारक क्या है प्रकार की जितनी भी मानसिक गदविदियां होती है उनको क्या करता है यह प्रभावित करता है ठीक है तो आपकी बुद्धी जी कारक और यह स्कारक का योग है जी कारक जो मानसिक चीजों को और यह सकारक जो है आपकी मानसिक गदविदी को जो आपका जो विसिष्टा है यह सकारक जो आपकी विसिष्टा है या जो मानसिक गदविदी है आपके परदर्शन को प्रभावित करता है इसके लावा जी कारक जन्म जात है यानि जी कारक जो जैसे मालो कुछ चीजें होती है ना इंसान में सुरू से रहती है कई-कई बार आपने देखा होगा ना किसी-किसी बच्चे का जो माइंड है ना बच्पन से ही बहुत विक्सित होता है या माइंड बहुत सार्प माइंड होगा किसी किसे का देखा होगा कि सुरू में सार्फ माइंड नहीं था विक्सिट माइंड नहीं था लेकिन उसने बाद में उस चीज को सीख लिया है यह अंतर होता ना भाई कोई मालोग गोलते नहीं बैगोड गिफ्टेड है परमात्मा ने पहले से जन्म से ही दे दिया है कुछ लोगों को देखा होगा कुछ लोगों ने काउसल से संघर से या सीखने के बाद उलेक चीख क्या लेते हैं सीख लेते हैं इसी सिध्धांत को यह बता रहे हैं करें कि बुद्धी के अगर हम इस सिध्धांत की बात रहे हैं तो बुद्धी का सिध्धांत बताता है कुछ ल होते हैं उनमें अगर ऐसा नहीं तो लोग सीख लेते हैं उनके बराबर हो जाते हैं तो यह दो चीजें होती है ठीक है अगला जो सिध्धान्त है थर्ष्टन थर्ष्टन का बुद्धिक सिध्धान्त है या बुद्धी सिध्धान्त देखो इस सिध्धान्त में बोला गया है पीयर मैन के बुद्धी के सिध्धान की आलोचना करते हुए कहा गया है जी कारक नहीं है बलकि बजाए बुद्धी प्रार्थमिक मानसिक छमता यानि PMA का समू है मुल रूप से साथ प्रार्थमिक मानसिक छमता हैं और सभी एक दूसरे से स्वतंत है इन PMA का यहां पर विब्रण दियागा जैसे उन्होंने साथ जो PMA है उसका विब्रण क्या बोलते हैं सब्द प्रवा सब्द को तेजी से सोचने और उपियोग करने की छम्ता जैसे इसका क्या करते हैं इसमें छम्ता जो चिस विक्सित करते हैं वाचिक बोध सब्द आउधारना या विचार के अर्थों को सही धंग से समझाने की छमता हैं यहीं वाचिक सब्द का मतलब बता जो बोले जा रहे हैं या जो आउधारना है या उसके विचारों को हम सही धंग से या बहता धंग से हम उसको किस प्रकार से धंग से सीख रहे ह उसको बताता है जैसे कोई सब्दा वली का परिक्षण है या उसका आकलन किया जाता है अगला जैसे अस्थानिक छम्ता वातरों है जैसे अस्थानिक छम्ता वातरों है हमारे आसपास जो चीजे हैं उनमें वस्तू का जो पैटन यानी तरीका है कोई भी वस्तू किस तरीके मे किसी विख्टि कर लेता है तुरंत उसको क्या कर लेता या क्या है है संख्यात्मक योगिता एंस अंख्यात्मक य्योग है उसकी बुध्धि čलती 땅ख को साइट्ध जल्दी उसको जोड़ देंगे बहुत लोग उसको जोड़ते ही रहेंगे पांच मिनट उनको लग जाएगा तो इसमें भी बुद्धी का है एक होता है ठीक है और नागत्मक आगाना निरिक्षण करने में एक सामा निरिक्षण करने में होता है देखो क्या होता है कि जैसे किसी चीज का निरिक्षण किया जाता है जब हम किसी चीज को सर्वे करते हैं निरिक्षण करते हैं तो उसमें भी नियम बनाने क्षमता है जैस इस्मृति को जल्दी याद करने की छमता या सही तरीके से किसी-किसी व्यक्तियों में क्या होता है कि कोई जो चीज है जिसे मानलो याददास है कुछी-किसों को चीजें याद रहती है कोई व्यक्ति होता है भूल जाता है यह होता है कि किसी में सोचना और समझने का जो है ज़्यादा तरीका हो जल्दी से सोच लेता समझ लेता है या सोचना है कैसा तो याद रख सकता है यानि उसमें यादास बहुत तेज है वह आज के 50 साल की बात भी उसको याद है कुछ को पिछली साम को क्या खाय था वही उनको पता नहीं है तो या दो सिध्धान्त जो है जादा important है और इनहीं दो सिध्धान्तों को अगर आप लिख देंगे तो यानि बुद्धी का सिध्धान्त जो है यह थोड़ा एजी है है, और इनको लिख सकते हो ठीक है, जो मैंने बताया था, जबाये तो इनके कुछ सिध्धान्त है, इसमें सिरफ दो उपर के सिध्धान्त है, वोई थोड़ा जरूरी है, उसको किया जाता है ठीक है अगर हम बुद्धी के मुल्यांकन की बात करें तो इसमें क्या रहेगा ठीक है जिसे यहाँ पर बुद्धी का मुल्यांकन जो करें जैसे बुद्धी का मुल्यांकन का मतलब होता कि जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है वैसे बुद्धी बढ़ती जाती ह यहां पर एक table बनी है जैसे 30 से अधिक, 30 रेष्ट बुद्धी होती भाई कितनी आपकी है, यह कोई मापा जाता है, बुद्धी को मापन किया, ठीक है बुद्धी मुलांकन उसी को बोलते हैं, जब हम किसी के बुद्धी को माप रहे हैं, यह इतना 100 नंबर प्यारा है, तुम बिल्कुल अनपड़ हो, तुम्हें ज़्यादा दिमाग नहीं है, 120 आरा चलो ठीक ठाक है, 150 वारा चलो तुम बहुत अच्छे हो, 200 वाग है तुम बहुत बुद्धी को मापा जाता है, तो बुद्धी मुल्यांकन का मतलब है, जब हम मस्तिक्स को मापें, कौन ज़्यादा बुद्धी परिक्षन के परकार के उपर एक टेबल बनी हुई है, इसको टेबल में देखें ठीक है, इस टेबल से ही स्कोस्टन को समझेंगे ठीक है, देखो एक तरफ बुद्धी सीमा, यह आपकी बुद्धी की सीमा कितनी है, और फिर उसका मतलब क्या देखो, 25 से कम है अगर आप ठीक है, तो क्या है, आठी गंभीर मानसिक दुरबलता है, यह आप बहुत ही एक टाइप से मानसिक रूप से बिमार हैं, आपकी बुद्धी बिलकुल काम नहीं कर रहे है, 25 से 49 गंभीर मानसिक दुरबलता है, यह बुद्धी के अनुसार है, ठीक है, माइन को ब में निमन एवसद बुध्र है आपकी 90nday 109 की बीच में क्या गावसद दिमात आपका है 1110 119 क्या है है उच आउसत बुद्ध रीक्ने का मतलब होता है že 121 29 में क्या है इक सो ब्लेमात् lemons किविच में अगर Across रात कि अधिлось जैसे अगर एवब है आपकी तो प्रतिभासाली है यानि जिसको हम बोलाना जैसे मैंने आपको बोलाना कि कुछ लोग गोड़ गिफ्टेड होते हैं न कि उनको कुछ जादा सोचना समझना नहीं पड़ता है वह चीजों को बहुत जल्दी सोच लेते हैं या बहुत जल्दी हों जान लेते हैं तो उनी को गोड़ गिफ्टेड लोगों को हम कह सकते हैं कि बहुतीगा कि उनका दिमाग उतना जै। नहीं उतना ज़्यादा भहतर नहीं लेकिन ओ लोग क्या कर सकते अव्यास करके अपनी बुद्धी को वह भी लोग एक अस्तर तक तेज कर सकते एक अस्तर तक ठीक है बुद्धी परिक्षण के प्रकार, वही हम बुद्धी का परिक्षण कैसे कर सकते हैं, ठीक है, देखो बुद्धी परिक्षण के कई मापडंड के आधार हैं, वर्गिक्षण, जैसे कि कितने परतिभागी परिक्षण में भाग लेते हैं, परिक्षण में प्रियुक्त एका क्यों एक ब्यक्तिगत परिख्षंप वहाए जो एक ब्यक्ति के बारे में दिया जाता है जैसे मालो हमने किसी एक ब्यक्ति लिया उसका दिमाग का जाच के इसकी बुद्धी दिमाग कितना है बता दिया कई मानोक्रित ब्यक्तिगत परिक्षन जैसे कि हम इसमें क्या करते हैं कोई जो एक परसन है ख़िए जो कोई एक इनसान है या जो एक परसन है हम उसके बुद्धी को मापते हैं, यानि सिंगल परसन को मापते हैं, बेक्तिगत बुद्धी परिक्षन को बोला जाता है, ठीक है, जैसे यहाँ पर स्टैंफोरड बने बुद्धी मापन क्या है, इनको उनों बता रखा है, प्रिक्षन के जते हैं, जैसे समूर बुद्धी प्रिक्षन इतना ज़्यादे इंपॉर्टन होता नहीं, ठीक है साधा लिखना भी रहता है, साब्दिक और असाब्दिक परिक्षन साब्दिक असाब्दिक परिक्षन का मतलब होता है कि कोई व्यक्ति जो होता उस सब्दों को बहुत अच्छे से सफलता पूर्बग बोल लेता है या उसको भासा की समक्षा नहीं होती है कुछ असाब्दिक परिक्षन यानि वो सब्दों को बहुत बहुता डंग से नहीं बोल पाता है संस्कृति निर्पेक्च और संस्कृति अभीनत परिक्षन संस्कृति निर्पेक्च और संस्कृति अभीनत परिक्षन जैसे संस्कृति मुक्त परिक्षन अगर हम किसी बुद्धी का परिक्षन करें तो उसमें संस्कृती जो है कहा ओ पढ़ा है पला है बड़ा है उसकी आधार पे जब बुद्धी अलग-अलग होती है जैसे माललो कोई लड़का जो है भारत में है तो उसकी बुद्धी है कोई व्यक्ति अगर अमेरिका में रहता तुछ कि बुद्ध्धी में στην eight उगाना कोई गाव का को लड़का है कोई शेर का लड़का तो उसमें दिमाँ में बुद्धी में सौचने समझने में कुछ फरक आता है की नहीं आता बता इये इस संस्कृती होती है संस्कृती का फरक हो सकता है जैसे उन्हें बोला न कि भारती प्रहरी छेत्र में पले बड़े बच्चे से अमेरिका में पाला गया बच्चा कई माम में बहुत अलग होगा कोई अगर बच्चा भारत के गाउं में पल रहा है और कोई Metro City में पल रहा तो फरक होगा न और कोई भक्ता भारत की Metro City में पल रहा कोई अमेरिका में पल रहा है तो उन दोनों की बुद्धी में क्या होगा डिफरेंस होगा न अंतर होगा न वो बुद्धी में हमें दिखाई देगा यानि उसमें इन दोनों का जो अंतर होता है वह हमें बिल्कुल साफ और असपष्ट तरीके से यानि उन दोनों की बुद्धी परिक्षन में हम उसको आसानी से देख सकेंगे यानि उन दोनों की जो दिमाँख है जो माइंड अगर हम उसमें बात करें बिल्कुल कलियर तोर से आपको दिखाई देगा कि उन दोना को जो mind है वो बिल्कुल अलग-अलग है यानि रहेंस हैं जो सब्विता संस्कृति होती है ठीक है संस्कृति परिक्षन में हम देखते हैं कि भई आप कहा पर पढ़ें हैं बढ़ें हैं उससे भी आपके दिमाग जो mind है उसके बुद्धी पर उसका भी प्या करता है प्रभाव पढ़ता है नेक्स्ट जो हमारा रहगा सामबेगिक और सामाजिक बुद्धी क्या होती है इसको थोड़ा इसाद आपका एक भुग थी मैं अगर भूल रहा हूं बीपी सीजी 175 है ठोरी 185 है उसमें सामबेगिक बुद्धी और सामाजिक बुद्धी पर पूर मांसिक छमता के ज्यानात्मक पहलू को माप सकता है कि जो पारमपरिक परिक्षण है बुद्धी का वह किसी की किवल ज्यानात्मक पहलू यानि उसको नोलेज कितनी है ज्यान को हम माप सकते है लेकिन गार्डनर जैसे कई बैग्यानिकों ने प्रस्तावित किया है कि गैर सं ग्यानात्मक बुद्धी के कई रूप हैं जो हमारे विवार को प्रभाविद करते हैं उन्होंने कहा है कि किसी की बुद्धी लबधी या बुद्धी ग्यानात्मक लक्षन से पूरी तरा स्पस्ट नहीं कर सकती 1990 की सुरुवात में जोन मेयर ने सबसे पहले महात्पूर्ण गयर ग्यानात्मक बुद्धी यानी भावनात्मक बुद्धी जिसे हम बोलते हैं E.I. को प्रस्तुत किया और परिभासित किया ठीक है उन्हेंने भावनात्मक बुद्धी को भावनाओं को देखने और व्यक्त करने की छमता भावना के साथ विचार समझ और कारण को आत्मसाथ करने और सोयम को दूसरों की भावनाओं को बियनित करने के रूप में परिभ करने के लिए के लिए जिम्मेदार थे परन्तु उन्होंने गोल मैन की सारवधिक विक्री वाली पूस्तक इमोशनल इंटेलिजन्स हाइट इस्ट कैन मोट मैटर मोन इन आइक्यू इन जैसे सब्दों को सामान ने बनादिया है यखो बहुत इमोशनल इंटेलिजनस शो मोलते हैं सांबेग बुद्धी कू सांबेग बुद्ध है उन्हों और खाई मोडल का प्रस्तार और या भाई या कुछ ऐसी बुद्धी होती है जो भाउनाओं को समझती है और बैक्त करती है ग्यानात्मक नहीं ग्यानात्मक तो बुद्धी है भाई आप कितना स्वार्प हैं कितना घटा कर सकते हैं कितना मायत कर सकते हैं और आप कितना ते दिमाग दोड़ा सकते हैं यहाँ पर ह किसी की भावनाव भावनाव को कितना समझ सकते हैं, घटर्ण से उनका विस्लेशन कर सकते हैं यहां पर जो हम सामबेगी बुद्ध होगी कोई मैत में बहुत है कोई गणित में त refugees कोई साइंस में तेज हो उनकी बात ने बलकि जो भवनाओ outfits को ब्यक्त कर सके यहां न को समझना औरूंका विसलेशन करना ठीक है भावनाओं का बीनिमे करना अधिक से अधिक लक्षों को प्राप्त करने के लिए सोयम की और दूसरे की भावनाओं के बीनिम करने की जुच्छमता यानि यहां पर भावनातमक हम बात करें भावनातमक बुद्धी किसमें कितनी तेज है यान भावना के लिए पर पर कितना सोच सकता है कितना समझ सकता है कितना जान सकता है उसको आप कहेंगे भावनात्मक बुद्धी ठीक है जिसे किसी की भावनाओं को जानना है या सोयम का प्रबंधन करना या सोयम को प्रेडित करना दूसरे के संबेगों को पहचानना और रिष्टों को सम्हालना है कोई-कोई व्यक्ति होता न उतना ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है लेकिन अनपड होते वह भी पूरे परिवार को चला रहा है कोई ऐसा हो सकता है कि बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है बलकि रिष्टों को सम्हाल रहा है रिष्टेदारियां चला रहा है कोई व्यक्ति बहुत ज़दा पढ़ा लिखा नहीं है, फिर भी दूसरों को प्रेड़ित करता है, भाउनाओं को प्रबंधन करता है, दूसरों को पहचानता है, जानता पहचानता है, लेकिन उतना जो पढ़ा लिखा व्यक्ति यह साइद हो ना करें, इसलिए यहाँ पर हम जो सामवेगी बुद्धिकर है यानि जो समवेग है जो भावना है ठीक है वो भावनाओं को ज्यादा बहतर समझ रहा है जैसे मना कोई व्यक्ति हो सकता है बहुत ज्यादा पढ़ा लिखाना हो लेकिन वो रिष्टियों को सम्हाल रहा घर का मुखिया हो और घर में सबकी समझादार बहुत ज्यादा है ज्यादामज़ की तेज़ है इसको हम क्या बोलेंगे भावनात्मग ज्या होती है देखे sat नेक्ट है कि सामाजिक बुद्धी दूसरे प्रकार के गैर ग्यानात्मक बुद्धी को सामाजिक बुद्धी यहनि S.I.E. की रूप में जाना जाता है ठीक है इस सब्दका प्रयोग करने वाले पहले वैज्ञानिक जो बुद्धिमानी और दूसरे लोगों को समझने और प्रवंदित करने का कौसल जो थी उनका उसल का वर्ण करते थी गैल मैन ने S.A.E. को परिवासित करते हुए कहा कि लेकि समाजिक बुद्धिमान नहीं इसकारण ने इसे प्रतावित किया दोनों एक दूसरे से संभनित हैं और एक ही निर्ण kehaktak को प्रतिनिजित कर सकते उन्हों ने कहा कि उनके बुध्धी के सिध्धान्त में बुध्धी का GARDENER की ब्यक्तित की बुध्धी के उधाना का संवेगात्मक बुध्धी और समाजिक बुद्धी का एक संयोजन है उप्युक्त कतनों के आधार पर उन्होंने बता है कि इन दोनों सब्दों SI और EI एक ही अंतरगट अधिक सटीक होगा ठीक है इन्हीं सामाजिक बुद्धी का मतलब होता है कि हम समाज में सिर्फ अपने चीजों को नहीं समझ पा रहे हैं अपने ग्यान को नहीं समझ पा रहे हैं बलकि हम दूसरी चीजों को या दूसरे लोगों को या दूसरे की भावनाओं को भी हम क्या कर सकते हैं भीया बहता धंग से समझ पा रहे हैं ठीक है इसलिए उन्होंने इस नय निर्माड को संभेगातमक सामाजिक बुध्धी का बार उन मोडल के अनुसार समबिगात्मक सामाजिक बुद्धी अंतर भावनात्मक सामाजिक दक्षता कौसल और सुविधा का एक अनुप्रस्त काठ है जो है निर्धारित करता कि हम खुद को कितने प्रभावट अहली संग से समझते हैं और बैक्त करते हैं उसको हम क्या बोलेंगे सामाजिक बुद्धी यानि जो स्वयम को भी समझती हो और दूसरों को भी समझने की छमता रखती हो हम उसको क्या बोलेंगे सामाजिक बुद्धी बोला जाता है भई खुद को तो समझ रहे हो खुद के लिए तो जागरुख हो ही खुद तो आता ही है लेकिन तुम समाजिक समाज के हित को समाज के भलो को भी उसको ले करके तुम जागरुख हो उसकी विवाते करते हो यह नही अधिकारों को लेकर के तो आप तो बहुत सा जग हैं लेकिन दूसरे के अधिकारों को लेकर के बिल्कुल सा जग हैं उन पर बात नहीं करते हैं तो यह समाजिक गुद्धी नहीं है बलकि स्वयम को समझना और दूसरे को भी समझना इसको हम क्या कह सकते हैं कि यहां समाजिक है इस युकर हम क्या बोलेंगे वही सोशल इंट्रिजेंस कर सकते हैं आपके सामाजिक तोर से यह सामाजिक तोर से चीजों को समझ रहे आध निस जार है जैसे हमने इसमें भावनात्म को उध्धी की बात कि इन्हीं आफ भावनाओं को समझ सके हर इंसान की जो भावना भावनातमक संबंधा है इस तारी चीज़े बता गए तो भावनातमक बुद्धी और आपकी इसमें लाष्ट में दी गई है मैंने आपको bondi के साथ चेप्टर नंबर फाइव था और इसके साथ जो आपका है चेप्टर नंबर फाइव है यह पूरा समाप्थ हो गया इसमें जितना था उतना मैंने आपको बता दिया है चेप्टर नंबर फाइव हो गया है ठीक है